हेलो फ्रेंड्स, आदाब, अस्सलाम वालेकुम। My name is Faheem, welcome back to the channel Fayeem vlogs. आज का हमारा केस है, स्क्रीन पर आप ये फर्स्ट टाइमर कटिया देख रहे हैं, पहलोन झुटिया है और हाल ही में इसका इसने अपने बच्चे को जन्म दिया। और ठंड के मौसम में आपने देखा होगा कि पशुओं का ब्याने का समय बहुत ज़्यादा चल रहा है। गाय भी ब्या रही हैं ऐसे में, बकरियां भी ब्या रही हैं और भैंसें भी ब्या रही हैं। तो ऐसे ही इसका टाइम डिलीवरी का पूरा हुआ और इसको समस्या हुई प्रोलैप्स की। प्रोलैप्स यानी फूल पाछा, ये दिखाने लगी। तो ऑनर ने इसको कैल्शियम की बोतल चढ़वा दी ब्याने से पहले, जब ब्याने का इसका टाइम था। ये पूरी केस हिस्ट्री मैं आपको शुरू से लेके एंड तक पहले केस हिस्ट्री बताऊंगा, उसके बाद हम फिर उपचार की तरफ चलेंगे। तो इसको कैल्शियम की बोतल चढ़वा दी, इसको रिलीफ हुआ, ये आसानी से ब्या गई। जो चढ़वाना अच्छी बात होती है, लेकिन आगे चल के देखेंगे कितनी ज़्यादा इसके साथ क्रूरता हुई है। तो आज के समय में पशु 80 से 90 या 1 लाख या 2 लाख या 1.5 लाख के समथिंग पशु आ रहा है और ऐसे में पशु बालक भाई मेहनत करते हैं, उसके साथ उसको पालते हैं, उसको चारा खिलाते हैं, जब जाके वो आ एक साल के दरमियान 10 महीने में पशु ब्याता है और दूध देता है। तो ऐसी गलती आप ना करें, सबसे पहले वीडियो को पूरा देखें अगर आप पशुपालन करते हैं तो। तो डिलीवरी हो गई इसको। तो डिलीवरी के बाद इसने जेल नहीं गिरी। जेल आप समझ गए होंगे, कहीं कहीं पर इसको रूप बोलते हैं, इंग्लिश में इसको प्लेसेंटा बोलते हैं। और जेल नहीं गिरी। जेल गिरने का साथियों, अगर कोई भी पशु आपका बड़ा पशु गाय भैंस ब्या जाए तो 12 से 24 घंटे नॉर्मल समय है। अगर इन अवस्थाओं में इस समय में जेल पशु नहीं गिरता है तो आपने घबराने की जरूरत नहीं है। तो 12 से 24 घंटे बीत गए, ऑनर ने क्या काम करा, इसको देसी चीज खिलाई, साथ ही साथ जो आजकल चलते हैं ईख वगैरह या कुछ भी देसी चीज होती है जेल कराने के लिए, वो सब सम, कर लिया, लेकिन इसने जेल नहीं गिरी। और <clears throat> नज़दीकी डॉक्टर से बुला के इसकी जेल खिंचवा दी। और जेल खींचने के बाद जैसे ही ये जेल खींची इसकी, ब्याने से पहले जब इसका लवारा दे दिया तो चारा भी खा रही थी, जुगाली भी कर रही थी, सारे काम कर रही थी। लेकिन जैसे ही यूट्रस से प्लेसेंटा को खींचा गया, जेल को खींचा गया, तो इसने चारा खाना पीना छोड़ दिया। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा गंध फेंकने लगी, बदबू आने लगी इसमें से, जो हमें पशुपालक भाई ने बताया है। और अब ये टोटल समथिंग 10 दिन की हो गई है जो मैंने इसको कवरेज करा है, जो मैं इसको दवा गोली कर रहा हूँ, तो 10 दिन में प्रॉपर तरीके से सेप्टिक बन गई है।
तो साथियों, आज सभी से मेरी यही निवेदन है कि अगर आपका पशु ब्याता है तो उसकी जेल प्लेसेंटा कभी ना खिंचवाएं। उसकी भी कंडीशन होती है किस स्टेज में आपने पशु को खिंचवानी चाहिए, उसके भी बहुत सारे मेथड हैं। तो अगर आपका पशु जेल नहीं गिरा है, वो सही सलामत है, चारा खा रहा है, सब काम सारे कहीं सही कर रहा है, दूध भी सही दे रहा है, तो आपको जेल को नहीं छिड़वाना है, क्योंकि हजारों की तादाद में कॉटिलिडन से चुपकी रहती है जेल, उसको छुटाना बहुत नामुमकिन है। वो छुटेगी अपनी मर्जी से छुटेगी, कोई भी छुटाने की जरूरत नहीं। अगर कर सकते हैं तो सिर्फ उसको एक कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट की एक बोतल चढ़वा दें, कैल्शियम कैल्बरोल या माइफेक्स की एक बोतल चढ़वा दें अगर जेल नहीं गिर रहा है। उससे क्या होगा कि अगर जानवर में कैल्शियम की डिफिशियंसी है तो कॉटिलिडन आसानी से छूट जाते हैं और पशु आसानी से जेल गिरता है। लेकिन अगर जेल चिपकी हुई है और वो अभी कच्ची है तो वहाँ पर आपने हाथ नहीं डलवाना है, क्योंकि हाथ से कभी भी जेल नहीं निकलती है। उसमें होता क्या है कि पशु के जब यूट्रस में हम हाथ डालते हैं तो वो कॉटिलिडन टूटते हैं, छूटते नहीं हैं। और जब वो टूटेंगे तो उनमें अंदर ब्लीडिंग होगी और ब्लीडिंग के रास्ते से ब्लड इकट्ठा हो जाएगा और जानवर के जो मेमोरी ग्लैंड होते हैं, जो दूध बनाने का काम करते हैं, वो बिल्कुल ठप हो जाएंगे और जानवर की यूट्रस में सेप्टिक बन जाएगी और जो दूध बनाने की साइकिलिंग होती है, जो प्रक्रिया होती है, बिल्कुल क्लोज हो जाएगी। तो इसलिए तो पशु दूध नहीं देते हैं। दूसरा, जब हम पशु के हाथ से जेल निकालते हैं तो वहाँ पर टेटनस होने की संभावना रहती है, पशु के इन्फेक्शन यूट्रस में होने की संभावना ज़्यादा रहती है और इसी वजह से जो कटिया है चारा खाना छोड़ दिया इसने। तो कई दिन इन्होंने इलाज करा लेकिन कोई रिलीफ नहीं है, चारा खाना पीना छोड़ दिया है जेल खिंचवाने के बाद। अब यहाँ पर हम इसको देख रहे हैं। तो सबसे पहले अगर जेल आपने खिंचवा दी और उसको सेप्टिक बन गई है तो उसको यूट्रस में सबसे पहले दवा छुड़वाएं, क्योंकि कोई भी इंजेक्शन ऐसा नहीं है जिससे सेप्टिक इंटरमस्कुलर के माध्यम से इंजेक्शन लगाकर ख़त्म हो जाए। सिर्फ एकमात्र उसका इलाज है कि उसके यूट्रस में आप दवा छुड़वाएं और दवा छुड़वाने से ही पशु की सेप्टिक ख़त्म होती है। दूसरी चीज़, अब हम इसको जितनी भी सेप्टिक है इसके अंदर एनएस में हाथ डाल के सारी सेप्टिक आप देख सकते हैं कितनी सारी सेप्टिक इसमें बाहर निकल रही है, उसे निकाल रहे हैं और फिर हम इसमें दवा छोड़ रहे हैं। अब इसमें दवा में आपने क्या यूज़ करना है, फर्स्ट इंजेक्शन है डीसी ढाई ग्राम का। डीसी डीसी लिया है मैंने इसको 10 एम एल एविल में डाइल्यूट करके 5 एम एल डेक्सामेथासोन मिला है। ये सब डाइल्यूट करके सिरिंजों में हमें दो सिरिंजों के माध्यम से लोड करना है। डेक्सा भी लेना है अपने 5 एम एल, सी पी एम भी लेना है और डीसी में डाइल्यूट कर लेना है इन दोनों इंजेक्शनों को। और जब ये घुल जाएं तो दो सिरिंजों में लोड करके जानवर के यूट्रस में आपने इंसर्ट कर देना है, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। और ठीक दो दिन का आप वेट करें, अगर हल्की फुल्की रह जाएगी तो आप तीसरे दिन छोड़ें, अन्यथा एक ही बार में हंड्रेड परसेंट ये दवा कारगर होती है सेप्टिक के लिए।
बहुत सारे भाई ऐसे होते हैं कि जानवर को सेप्टिक बन जाती है, उसको देसी चीनी, कांसी फल या बहुत सारी चीज़ें ऐसी खिला देती हैं जिसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। जिसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है, चीनी भी पाँच पाँच छः छः किलो खिला देंगे। अगर चीनी का रेट भी आप लगाएँ तो पैंतालीस से पचास के जी है रुपये किलो, किलो है। तो पाँच छः तीस, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार पंद्रह सौ का पूरा आइटम देसी में ही खर्च हो जाता है। अगर इसी दवा को अगर आप कराएँगे तो पाँच सौ छः सौ रुपये अगर कोई भी आपका लोकल डॉक्टर या दूर से आता है तो कम्प्लीटली इलाज हो जाएगा। अगर नज़दीकी है तो कम में हो जाएगा, क्योंकि पूरा मेंटेनेंस होता है आने जाने का, पूरा खर्चा मिला के, ये पूरी फीस होती है। तो ये पूरा इसका संपूर्ण इलाज है। और दूसरा ये है कि ये साथ में प्रोलैप्स निकाल रही है, ऐंठ मार रही है। ऐंठ इसलिए मार रही है क्योंकि इसके यूट्रस में जो गंदगी भरी हुई है उसको निकालने के लिए नीचे पुशअप करती है, जब भी मल त्यागती है यानी पेशाब करती है, टॉयलेट करती है, तो उसको निकालने के लिए जोर लगाती है। तो दवा हमने छोड़ दी है और जितनी भी सेप्टिक होगी धीरे धीरे सब बहुत जल्द तरीके से निकल जाएगी और साथ ही साथ इन्फेक्शन बहुत जल्दी ख़त्म होगा। और जो प्रोलैप्स निकल रहा है, जो ऐंठ हैं, उसके लिए हमने एपिडुलर के माध्यम से इसको इंजेक्शन लगाया है टेन एम एल, जो आप देख सकते हैं टेल में मैं लगा रहा हूँ। इससे क्या होगा, इसके जानवर का पूरा हिस्सा बिल्कुल रिलैक्स हो जाएगा कुछ घंटों के लिए और यूट्रस बहुत ज़्यादा इस रिलैक्स कर देगा। तो ये है संपूर्ण इलाज। तो कभी भी आप अगर पशुपालन करते हैं तो नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श लेके उसको जेल नहीं निकलवानी है, चाहे तीन दिन हो जाए, चाहे चार दिन हो जाए, चाहे पाँच दिन हो जाए। अगर पशु चारा सही खा रहा है, जुगाली कर रहा है, अगर वो दूध भी सही दे रहा है, तो जेल नहीं खिंचवानी है। साथियों, जेल का सड़ना अच्छी बात होती है। जेल अगर सड़ती है तभी बाहर निकलेगी, हाथ से खींच के कभी बाहर नहीं निकलती है। अगर उसमें दवा छुड़वाना चाहते हैं, अगर जेल नहीं गिरी तो सिर्फ सिंपली दवा मार्केट में आती है, उनको आप छुड़वा सकते हैं। ये भी एक बहुत अच्छा फंडामेंटल है। अब जेल खिंचवा का किस कंडीशन में ते हैं, जब पशु यूट्रस के रास्ते यानी वल्वा के रास्ते जेल लटकी हुई है और उसको निकालने का बहुत ज़्यादा प्रयास कर रही है, साथ में अंबर भी आ रहा है, यूट्रस भी आ रहा है, तो वहाँ पर आप भारी तरीके से डंडी की डंडी डंडियों से लपेट के उस जेल को आप आसानी से निकाल सकते हैं। और जब थोड़ी बहुत जितनी भी निकल जाए जो मौजूद तरीके पे है, उसे निकाल कर आपने एनाल्जेसिक और एंटीबायोटिक आप दवा लगाएं, दो तीन दिन में इंशाल्लाह बिल्कुल आपका पशु ठीक हो जाएगा। तो ये है इसका संपूर्ण इलाज। अगर डेयरी फार्मिंग करते हैं तो प्लीज़ पशु की जेल नहीं खिंचवाएं, उसको एक कैल्शियम बोरोग्लूकोनेट की एक बोतल चढ़वा दें। और अगर दर्द वगैरह है, ऐंठ वगैरह जोर लगा रही है, तो वहाँ पर एनाल्जेसिक दवाओं का प्रयोग कर सकते हैं। आशा करता हूँ करता हूँ ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड सपोर्ट करें। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।